आप में से maximum बच्चों को ये मालूम होगा कि area of triangle find करने के लिए हमारे पास कई सारे formula हैं और अगर वो triangle equilateral है तो उस case में आम तोर पे हम इस formula को use करना जादा बहतर समझते हैं और आज के इस वीडियो में हम यही बताने बाले हैं कि इस formula को आखिर कैसे हम derive कर सकते हैं तो चलिए फिर चीजों को समझते हैं अब देखो area of triangle find करने के लिए जो सबसे common formula है हमारे पास वो ये है चलो मैं tilt करके ही लिख देता हूँ area is equal to half into base into ch यहाँ ch का मतलब है corresponding height जो आप base लिए हो उसके respect में जो height होगा उसे हम लिखते हैं corresponding height आम तोर पे इस formula को आपने ऐसे ही याद किया होगा half into base into height but height लिखना avoid करो corresponding height लिखोगे तो ये बहतर माना जाएगा तो चलिए आज मैं इसी चीज़ को derive करता हूँ तो देखो इसके लिए मैंने एक equivalent triangle बना लिया और इसके हर एक sides को मैं a consider कर लिएता हूँ ये पूरा a है तो ये कितना हो जाएगा a by 2 धियान दीजेगा क्योंकि ये एक equilateral triangle है और in case of equilateral triangle ऐसा होता है क्योंकि ये दोनों triangles जो है ये दोनों आपस में congruent है काफी आसानी से इन दोनों को आप congruent साबित कर सकते हो अगर आप congruent से already पढ़ चुके हो फिर तो ये बात आपको समझ में आ रही होगी और अगर इन case नहीं पढ़े हो तो इस चीज को फिलहाल ignore कर दो लेकिन मैं यहाँ समझा देता हूँ बड़ धवराना मत देखो इन दोनों triangles को जब आप देखोगे तो आप देख सकते हो ये common हो गया ये दोनो 90 हो गया और ये दोनों भी आपस में equal हो गया तो इस तरीके से by RHS condition ये दोनों congruent हो गया और इस हिसाब से this length must be equal to this length cpct हम लिखते थे वहाँ तो खर जो भी हो मैंने इसे लिखा a by 2 अब आपको आना होगा इस बाले triangle में अगर आप कहो तो मैं कुछ नाम भी लिखता हूँ चलो आपके लिए मैं नाम लिख देता हूँ ये मैंने लिखा a b c और इसे कर देता हूँ m अब आपको आना होगा a b m देखो ये एक triangle है a b m जहाँ m पे 90 degree बन रहा है तो definitely आप Pythagoras theorem तो use कर ही सकते हो चलो इसे मैं h consider कर लेता हूँ तो बताओ according to Pythagoras theorem h is equal to h का मतलब hypotenuse यहाँ नहीं है मैंने कुछ भी नाम लेना था मैंने h ले लिया राइट ना तो h is equal to triangle में देखो this length is equal to this length का square under root में होगा और ये बस Pythagoras apply कर रहा हूँ I hope ये बात तो आपको समझ में आ ही रही होगी मैं लिख देता हूँ ध्यान से देख लो minus मैंने लिखा अगर मैंने पहले plus बोल दिया था तो sorry for that a square by 4 हो जाएगा right ना simple है ना कि इसकी square sorry ये length equal to क्या होगा square root of this square or minus this square उसी चीज़ को देखो मैंने यहां लिखा जो लिखा उसमें focus करो और ये आपको मालूम होगा चलिए मैं LCM ले लेता हूँ तो LCM ले लोगा तो कितना हो जाएगा 4a square हो जाएगा और जब minus करोगे तो 3a square by 4 आजाएगा LCM ले करके और minus करके आप देख लो और इसके बास बस छोड़ा जगा हम आपको करना है आप देख लो a square के बादले a बाहर आजाएगा और 4 के बादले 2 बाहर आजाएगा तो root 3 अंदर आजाएगा a बाहर आजाएगा और 2 बाहर आजाएगा तो ये कुछ और नहीं बलकि h की value हो और h का मतलब हमारा है am से right now अब यहाँ बस थोड़ा सा operation कर लो सारा काम आपका समझो हो गया 1 by 2 के बादले आपको 1 by 2 लिखना है into base के बादले obviously ये length आपको लिखना है bc और bc की value कितनी है obviously a है क्योंकि ये एक collateral triangle है तो bc के बादले आपको a लिखना होगा घबराना मत ये b और a से ठीक है ये base लिखा हुआ है तो base का value कितना है length कितना है तो वो a है into corresponding height तो corresponding height का मतलब ये वाला height है तो इस height की value कितनी है root 3 a by 2 है तो उसी चीज़ को यहाँ हम लिख लेते है root 3 a by 2 right बस समझो आपका काम हो गया अब देखो ऊपर क्या हो गया root 3 a square और नीचे क्या हो गया 4 हो गया 2 to the 4 तो आप देख सकते हो root 3 by 4 a square और यही तो formula है तो इस तरीके से काफी आसानी से इस चीज़ को derive किया जा सकता है तो I hope इस चोटी सी वीडियो में बताई गई सारी बाते आपको समझ में आ गई होगी मिलते हैं फिर किसी वीडियो में तब तक अपना खयाल रखिएगा Thank you